हेलो, जय हिंद एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। साथियों, फिर से लेकर आ चुका हूं एक इम्पॉर्टेंट क्लास, और आई थिंक ये तीसरा चौथा क्लास है। तो आप सभी लोग सभी क्लासेस को देखिए, क्योंकि जो भी सीरीज मैं ये करा रहा हूँ ना क्लासेस का, जैसे आप सभी के साथ साथ मैं बता दूँ कि GENERAL AWARENESS और जनरल साइंस मतलब साथ साथ करा रहा हूँ। इवन कहा जाए तो 25 नंबर आपका NAVY MR हो या SSR हो, दोनों में 25 नंबर तो कंफर्म आएंगे इस क्लास को देखते हो GENERAL AWARENESS में, जो कि जीके का पोर्शन होता है। और बात करते हैं जनरल साइंस में, तो NAVY MR में 12 से 13 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये तो आपका कंफर्म हो जाएगा। बाकी आप SSR की भी तैयारी करते हैं ना, तो इसमें भी कुछ पार्ट्स जनरल साइंस के पूछे जाते हैं, जैसे 4 से 5 सवाल पूछे जाते हैं, तो वो जो बेसिक सवाल होते हैं ना, तो वो टच में आ जाएंगे। इवन 10 से 12 नंबर मतलब इस क्लास के थ्रू मैं मतलब उड़ा दूंगा SSR के भी और NAVY MR का भी। तो बस आप लोग क्लास को करिए, और ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस, बताने की आवश्यकता नहीं है। जो लोग भी मतलब एक बार पेपर को दिए हैं तो वो लोग को पता होगा। और बाकी आप सभी लोग बस रामबाण समझकर इसको रटिए, और जो भी पढ़ाता हूँ ना दिल से पढ़ाता हूँ, तो आप सभी लोग बस एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए ताकि मैं भी मोटिवेट रहूँ। और साथ ही चलिए स्टार्ट करता हूँ क्लास को बिना देर किए, बिना बिना कुछ बातें किए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, देखिए HTTP का फुल फॉर्म पूछा गया, तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। और PDF का फुल फॉर्म पूछा गया तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है। और लैन का फुल फॉर्म पूछा गया तो लोकल एरिया नेटवर्क होता है। और न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था, तो जेम्स चैडविक ने किया था। बात करते हैं इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया, आप सभी लोग बताइए। तो यहाँ पर थोड़ी सी समझने वाली बात है, आप लोग थोड़ा सा समझ लीजिए। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है ना, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉमसन ने किया थे। और बात करते हैं प्रोटॉन की खोज, तो खोज रदरफोर्ड किए थे। और बाकी इसके बारे में जानकारी गोल्डस्टीन ने अधिक जानकारी दी थी। तो मतलब ये आप सभी लोग कंफ्यूज मत होना। तो जहाँ भी पूछा जाएगा प्रोटॉन की खोज तो रदरफोर्ड, और, और बाकी जानकारी देने का सवाल है प्रोटॉन के बारे में विस्तृत जानकारी, तो ये गोल्डस्टीन ने दिए थे। बाकी यहाँ पर देख सकते हो कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था, तो रद, सॉरी जे जे थॉमसन ने किए थे। और बात वही फिर से कि न्यूट्रॉन की खोज किसने किया, तो आप सभी लोग समझदार हैं, अभी जस्ट यहाँ पर पढ़े हैं न्यूट्रॉन की खोज किसने किया, तो यहाँ पर पढ़ रहे हो जे जे सॉरी न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था, तो जेम्स चैडविक ने किया था। और हीटर का जो तार होता है किसका बना होता है, तो नाइक्रोम का बना होता है। निर्वात में प्रकाश की चाल होती है तीन गुणा दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। प्रे प्रेरकत्व का मात्रक है, तो प्रेरकत्व का मात्रक हेनरी होता है। और तैरने का जो सिद्धांत होता है ना किसने दिया, तो ये आर्किमिडीज ने दिए थे।
सापेक्षिक आर्द्रता किसके द्वारा मापी जाती है, यानी ह्यूमिडिटी को किसके द्वारा मापते हैं? तो हाइग्रोमीटर द्वारा मापते हैं। रक्त क्या है? तो रक्त जो है एक तरल संयोजी ऊतक है। मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ संचित होता है? इवन कहने का मतलब है क्वेश्चन में कि मानव शरीर ह्यूमन बॉडी में विटामिन ए तो होता ही है और बाकी वो कहाँ स्टोर होता है? तो ये लीवर में होता है, ठीक है। विकास के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? तो विकास के सिद्धांत को चार्ल्स डार्विन ने प्रतिपादित किया। एक्सरे का आविष्कार किसने किया? तो एक्सरे का आविष्कार रॉन्टजन ने किया। और बात करते हैं मानव मस्तिष्क का भार लगभग होता है तेरह सौ पचास ग्राम का भार होता है। और लंबाई की सबसे छोटी इकाई है, तो लंबाई की सबसे छोटी इकाई फर्मीमीटर होता है। आंवला में प्रचुर मात्रा में मिलता है, आंवला में आपको विटामिन सी देखने को मिल जाएगा। और भारत की प्रथम महिला शासिका थी रजिया सुल्तान। नेक्स्ट, गिद्धा तथा भांगड़ा किस राज्य के लोकनृत्य है? तो ये लोकनृत्य है पंजाब के लोकनृत्य है। बात करते हैं नेक्स्ट, कागज का आविष्कार सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? तो चाइना में हुआ था। तो ये सभी सवाल इंपॉर्टेंट है, जो भी करा रहा हूँ ना तो दिल से करा रहा हूँ, तो आप लोग दिल से इसका नोट्स बना सकते हो और दिल से आप इस क्वेश्चन को तैयार कर लेना। और बाकी बीच बीच में मैं इस सभी मतलब क्वेश्चन को लेकर एक टेस्ट बनाऊंगा और उसमें आपको लगाने होंगे और बता, बताना होगा, अपना जवाब देना होगा कि आपने कितना मतलब सही किया, तो ठीक है ना। तो एमसीक्यू फॉर्मेट में आपको मैं प्रैक्टिस भी करवाऊंगा, तो आप लोग डोंट वरी। और बस अभी जो करवा रहा हूँ आप इसको देखिए। पोंगल जो है, पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो पोंगल जो है तमिलनाडु का त्यौहार है। और नेक्स्ट बात करते हैं ओनम किस राज्य का त्यौहार है? तो केरला का त्यौहार है ओनम। और भारत, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन सा होता है? तो राष्ट्रपति के हाथ में तीनों सेनाओं का कमान जो होता है। भारत में सशस्त्र बलों का सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति जी होते हैं। और रतौंधी कि, किस विटामिन की कमी के कारण होता है? विटामिन ए की कमी के कारण होता है। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? तो चार साल पर ओलंपिक खेल होते हैं, ठीक है ना। जबलपुर किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? तो ये नर्मदा नदी के किनारे पर बसा हुआ है। और बात करते हैं पटना किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? तो पटना जो है गंगा नदी के किनारे पर बसा हुआ है और बहुत ही पूजनीय नदी है गंगा नदी। तो काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है? तो काजीरंगा नेशनल पार्क जो है असम में है और ये फेमस है एक सींग वाले गेंडे के लिए ये फेमस है, ठीक है ना। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? तो पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है। मैक्सिको की राजधानी है मैक्सिको सिटी। और कुल कितने वेद होते हैं? वेदों की संख्या चार है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। और सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद। और संगीत का वर्णन किस वेद में है? तो सामवेद में किया गया है।
और बाकी कुल वेद सॉरी कुल पुराण कितने होते हैं? तो पुराणों की संख्या अठारह पुराण होते हैं। सबसे प्राचीन पुराण होता है मत्स्य पुराण। और नाथुला दर्रा सिक्किम में है, ठीक है ना। और पंचशील समझौता किन दो देशों के बीच हुआ था? तो ये हुआ था भारत और चाइना के बीच में हुआ था, बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। और गांधी जी को महात्मा शब्द सबसे पहले किसने कहा? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा। और गांधी जी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा? तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा। और ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ स्थित है? कानपुर में है। अयोध्या किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? सरयू नदी के किनारे पर बसा हुआ है। सामान्यतः मनुष्य का रक्तचाप होता है एक सौ बीस बाई एच, एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम पर एच जी, ठीक है ना। मनुष्य में रक्त की मात्रा होती है पाँच से छः लीटर। मनुष्य में रक्त की मात्रा होती है, मनुष्य में रक्त की मात्रा कितनी होती है दोस्तों? पाँच से छः लीटर होती है। सर्वदाता रक्त समूह होता है जो सबको ब्लड दे सकता है, तो ओ निगेटिव। यहाँ पर देने की बात हो रही है, डोनर की बात हो रही है, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ओ निगेटिव होगा। और सर्वग्राही रक्त समूह होता है, मतलब ए बी पॉजिटिव, मतलब लेने की भाव हो रही है तो ए बी पॉजिटिव, ठीक है। देखिए जो सर्वदाता रक्त समूह है ओ निगेटिव, इसको यूनिवर्सल एक्स यूनिवर्सल डोनर कहते हैं, ठीक है ना। और सर्वग्राही मतलब सर्वग्राही रक्त समूह जो कि ए बी पॉजिटिव है, इसको यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहते हैं, ठीक है। मनुष्य मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? How many chromosomes in human body? तो 46 क्रोमोजोम होते हैं, यानी तेईस जोड़ी कह सकते हो, ठीक है ना। मनुष्य में पसलियों की संख्या होती है तो बारह जोड़ी पसलियाँ होती है, यानी आप चौबीस कह सकते हो, ठीक है। मनुष्य में हड्डियों की संख्या, मानव शरीर में या फिर मनुष्य में हड्डियों की संख्या होती है दो सौ छः हड्डियाँ होती है। और न्यू बॉर्न बेबी में कितना होती है? तीन सौ हड्डियाँ होती है लगभग। और मनुष्य में मांसपेशियों की कुल संख्या छः सौ उनतालीस मांसपेशियाँ। और कबड्डी में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? सात खिलाड़ी होते हैं। और बेसबॉल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ खिलाड़ी होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा करवा देता हूँ कुछ आप सभी के लिए मेरे भाई बंधु, यहाँ पर ध्यान रखना। पोलो, पोलो में कितने खिलाड़ी? चार खिलाड़ी, ठीक है। कबड्डी, कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं? सात खिलाड़ी होते हैं। नेट बॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? नेट बॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? नेट बॉल में भी सात खिलाड़ी होते हैं। और वाटर पोलो, वाटर पोलो में भी कितने खिलाड़ी होते हैं? सात खिलाड़ी होते हैं। तो और एक चीज़ और याद रख लीजिए, जिम्नास्टिक में कितने खिलाड़ी होते हैं? आठ खिलाड़ी होते हैं। और यही खो खो में कितने होते हैं? खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो आई थिंक नौ खिलाड़ी होते हैं। और बाकी ये जो है बेसबॉल, बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? ये मैं प्रत्येक वन साइड प्लेयर्स की बात कर रहा हूँ। बेसबॉल में नाइन प्लेयर होते हैं। और एक इम्पोर्टेंट और छूट छूट रहा है, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो छः खिलाड़ी होते हैं। और भी बाकी टेनिस वगैरह में एक खिलाड़ी होते हैं, तो ये सब देख लेना, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट देखिए ये जो भी है ये तीसरा चौथा क्लास है, पहला दूसरा क्लास जो है उसका भी प्लेलिस्ट मिल जाएगा, आप लोग उसको प्लेलिस्ट के माध्यम से देख लेना। जो भी ये क्लासेस हो रही है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, कहना मतलब मुश्किल है कि मतलब कितना इम्पोर्टेंट है। तो आप सभी लोग सभी क्लासेस को देखिए, नोट्स बनाइए, बाकी ये पीडीएफ लास्ट टाइम आपको दे दिया जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन कहा जा रहा है, पूछा जा रहा है अकबरनामा के रचनाकार हैं, तो अबुल फजल हैं। मॉरिशस की राजधानी है पोर्ट लुइस जो है मॉरिशस की राजधानी है। आनंद मठ के लेखक हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। मालगुडी डेज जो पुस्तक है इसके रचनाकार हैं आर के नारायण। और एक और पुस्तक है द गाइड पुस्तक है जो आर के नारायण के द्वारा लिखी गई है। और किस राज्य में सबसे पहले सूर्योदय होता है? तो किस राज्य में सबसे पहले सूर्योदय होता है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले सूर्योदय होता है, ठीक है ना। किस दिन विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है? ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। और लक्षद्वीप की राजधानी है कावारती, ठीक है ना। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया? उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। और बात करते हैं नेक्स्ट, रबड़ उत्पादन में भारत अग्रणी है। भारत के कौन से राज्य अग्रणी है? तो रबड़ उत्पादन में बात करते हैं साथियों तो ये केरला अग्रणी है रबड़ के उत्पादन में। और भारत का राष्ट्रीय वृक्ष है बरगद यानी बनियान ट्री। मार्ले मिंटो सुधार बिल कब पारित हुआ? उन्नीस सौ नौ ईस्वी में। दिल्ली दिल्ली स्थित लोटस टेम्पल किस धर्म से संबंधित है? बहाई धर्म से संबंधित है। झीलों का अध्ययन कहलाता है लिम्नोलॉजी कहलाता है साथियों। और महाभारत के रचनाकार थे वेदव्यास। और रेगिस्तान का जहाज किसको कहा जाता है? ऊंट को कहा जाता है। बांग्लादेश का संसद संसद का क्या नाम है? जातीय संसद बोलते हैं, जैसे जापान का होता है, जापान का जापान का ड्यूमा होता है आई थिंक. और इस तरीके से सभी देशों का अलग अलग संसद होते हैं।
तो अभी हम लोग हैं यहाँ, हाँ, बांग्लादेश का संसद को जातीय संसद कहते हैं। और हैदराबाद किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? मूसी नदी। जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। बंगाल विभाजन कब हुआ? उन्नीस सौ पाँच में हुआ। और मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छः में। और फ्रांस की राजधानी पेरिस है। और कंबोडिया की राजधानी नोमपेन। और चीन का राष्ट्रीय खेल है टेबल टेनिस। चलिए, तो ये क्लास कैसी लगी आप लोग बताइएगा। और एक दोस्त प्यारा सा लाइक तो कर ही सकते हो, इसके मोहताज थोड़ी ना है, एक लाइक कर सकते हो, लाइक करने में कुछ नहीं जाता। और एक प्यारा सा शेयर जरूर करिए, ताकि मतलब लोगों को पता चलना चाहिए कि हाँ यार कोई तो है जो मतलब असली में मेहनत करके आपको पढ़ा रहा है। तो ठीक है साथियों, तो ये वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, लव you, Vande Mataram, take care.